हेलो वाट सब गाइस मैं नेम इस पिनोट बादूर थापा एंड टूडे इन इस वीडिए वीडियो वीडियो होने जा रहा है और एक्सप्रेश टुटोरियल इन हिंदी के उपर जहां हम यह देखने वाले कि यह जो आसम वीबसाइट में जो क्रेट किया हुआ है इसको हम कै एक्सप्रेश एज बैकेंड हम उसको यूज करने वाले है इस वेबसाइट के लिए एंड कैस में बाताना चाहूंगा आपको बहुत मजाने वाले क्योंकि सिर्फ वान लाइन अप कोड हमें लिखना है एंड इस ओसम वेबसाइट को हम बहुत इजिली एक्सप्रेश में अ ना करें और गाइस आप देख सकते हो कि मैं अपने VS Code Editor पर आ चुका हूं और यह मेरा फोल्डर स्ट्रक्चर है जिसको मैं कंटिन्यू कर रहा हूं जहां पर आप देख सकते हो गाइस वी हैब एक्सप्रेस बाइता जो मेरा मेरा में रूट डिरिक्टरी है उसके अंदर वी इस वीडियो में ही मैंने आपको समझाया था कि किस तरीके से आप स्टेटिक वेबसेट को सर्फ कर सकते हो विद दी हलप ऑफ सिंगल वान लाइन अप कोड ठीक है एंड मैं आपको यह भी बता था कि नेक्स वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप यह जो इतना आसम व बात वह बता रहा है लेकिन अब इसको मैं एक्सप्रेश की मदस से अपने खुत के सर्वर्ट जो हम क्रेट करने वाले उस पर में इसको सब करने वाला हूं एंड वो किस तरीके से मैं आपको बाता तो दिखेगा इस नाव इस सुपर डूपर इजी एंड इसी को ही आप कह स भी करने वाकर आपका रहा हूं तो सबसे पहले अगर आप याँ खुद का पहले सरवर करेंगे ताकी वेब्साइट को हम ओस्ट कर सके ठीके सबूमें फिर से बाता रहा हूं सोर्स पोल्डर के अंदर index.js के अंदर मैं फिलाल वर्क कर रहा हूं तो सबसे पहले अगर आप express पर वर्क कर रहे हो तो गाइस वी निट टू एक सेकेंड जूम कर देता हूं वी निट टू रिक्वाइड दी एक्सप्रेस मॉडिल सो इस तरी किसी में चलता हूं यहां पर लिखना होगा रिक्वाइड एंडशी में एक्सप्रेस जो मेरा फंक्सण उसको रिक्वाइड कर लिया है अब मुझे क्या कर लिए यूजर रिक्वेश्ट कर रहे है यह जैसे मेरा होम पेज है क्या हूं www.thapatechnical.com forward slash index.html या आपका home page वो request कर रहा है तो मुझे उसको सुनना पड़ेगा listen करना पड़ेगा so app.listen and this is it अब आपको port number mention करना गाइस आगे हम जाके environment समझेंगे लिकिन फिलाल अभी मैं you know simple एक const port variable mention कर जाता हूं that is 8000 अब चाहे तो कुछ भी दे सकते हो तो फिलाल 8000 दिया यहां पर मैं चलता हूं simply लिख देता हूं port and यह make sure करना है कि हाँ बाई मेरा यह जो server running है I mean चल रहा है so console.log यहां पर मैं चलता हूं and I hope spelling से यह लेकिन मैं अभी ES6 का template literal search करने आप तो listening I think listening to the port ठीक है and guys आप देखो क्या करना है मुझे basically वह variable pass करना है यह basically यह वाला जो port है ना तो dollar and then calibrations के अंदर आपको लिख देना है port simple इतना मेरा काम होग है अभी देखो guys मुझे क्या करना है मुझे एक root create करना पड़ेगा and that is की जब भी कोई thapatechnical.com basically वह हमारा main है I mean वह हमारा main home page है and home page कोई हमारा main root है वह हम बोलते है right तो simply मुझे पहले वह create करना पड़ेगा root so app.get method simple get post put patch delete हो ता अभी हमें सिफ get means to get the data from the server server सामें यह website ही तो चाहिए symbol ठीक है इसके अंदर basically दो parameter जाता है and that is just simply root and then we have this callback symbol ठीक है so root मतलब आप किस page को visit करना चाते हो suppose यह simple अगर आप empty भी रग दोगे या follow slash दोगे it means आप simply आपका जो main home page है and by default server हमें सब को index ही मानते index.html हो या index.job हो ठीक है simple अगर about page होता तो इस तरह किसे आपको about लिखना पड़ता फिलाल सिर्फ मेरा main root page callback के अंदर आपका रिक्वेस्ट का object and then response object अब यह जो response है response.send अगर मैं यहां पर चलता हूं एंड लिख देता हूं hello from this server express server लिख देता हूं एक्सप्रेस सर्वर कंट्रोल सेव इतना मेरा काम हो चुक है इनको मैं हटा देता हूं चलो ठीक है अब यह मैं क्या करता हूं काईस मुझे basically अपना server on करना है and I think already यह चली रहा है तो अगर मैं यहां पर refresh करता हूं सो काईस आप बहुत किलिए लिए देख सकते हूं hello from the express server simple यह मुझे मिल रहा है मतलब मेरा यह जो server वो create हो चुका है अब मुझे इस तरीके से जाके अपाचे server जो की PHP के लिए एकदम नीड है मुझे create नहीं करना मैंने अपना खुद का server create कर लिया है अब मुझे यह जो मेरा website है HTML and CSS का and best party की CSS भी नहीं है SCSS basically CSS का framework उसके through मैंने यह create किया था वो मेरा यह website है इसमें मैंने bootstrap भी यूज किया हुआ है आप देखी सकते हो guys यहाँ पर मैंने इसको पर वीडियो क्रेट किया था आप देख सकते हो एक माहने पहले create responsive animated website using bootstrap 5 and sas in hindi in 2020 इस वीडियो को जरूर check out कीजिए अब वो अल्रेडी यहाँ पर है मेरे पास इसका source code पड़ा हुआ है मुझे इसको अपना जो main server मैंने create किया वहाँ पर मुझे अब इसको serve करना है ठीक है and वो मैं कैसे कर सकता हूं देखो guys उसके लिए हमार पास एक inbuilt मैंने आपको प्रिवेश वीडियो में बता था जिसका नाम है express.static and मुझे उसको यूज करना है तो कितनी easily मैं पता सकते हो देखो मेरा जो app है वहाँ पे मुझे simply express.static यह जो middleware है इसको यूज करना है मेरे app में express.static जो middleware है उसको यूज करना है simple and यह जो मैंने parenthesis क्रेट किया है इसके अंदर गाइस मुझे अब पात देना है कि आपने यह जो website क्रेट किया basically आपका यह जो website है static website है इसका पात का है चाहिए वो जहां पे भी मुझे बस यहां पे आप लिग दीजिए मैं उसको को यहां पे सब कर दूँगा simple ठीक है अब देखो मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह जो मेरा है मैं यहां पर आगर आपको लिखी चलिए देखो गाई मैं आपको बता है मेरा जो में फोल्डर है वह नोट.js यूटूब आप देख सकते हो उसके अंदर नोट.js की सीरीज अब देख सकते हैं जो माई म्यूजिकर की जो फोल्डर है इसके अंदर का इस बेसिकली तीन फाइल है इमेजेस राइट वी हब दिस सास स्सस बीसिकली सीसे सम मैं आपको सब करके बता रहा हूं और इंडेक्स दोर टेस्टेमल जो की बूस्ट्रा 5 में लिखा हूँ है इन इस इनों को में करता हूँ कॉपी हमारा एक्सप्रेस भाइ थापा में चलता हूँ एक चीज में आपको बताना है बूलिया डैटीज कि यह जो पात है यह बहुत इंपॉर्टेंट है एंड उसके लिए क्या करते है आप देखी सकते उसके अंदर में एक निव फोल्डर क्र करना रहता है एक काम करता हम इसको डिलिट कर देता हूं कम्पलीट एंड अप देख सेकते हैसिक लेट कर ने क्यूंकि मैं चाहता हूं मैंने जो copy की थी आपको याद है public अभी just मैंने जो create किया उसको मैंने paste कर देना है and I think मैंने उसको copy नहीं किया मैं वापस चलता हूँ demo पर my music के अंदर इतीनों को मैंने की copy क्योंकि यही मेरा मेन है इसको देखो गाइस वापस में क्लिक करता हूँ आप देख सकते हूँ वापस यह मेरा रन हो चुका है ठीक है तो इसको मैं करता हूँ copy express पर आना है public folder जो मैंने create किया यहां पर उसको paste कर देना है and I think images अभी भी नहीं हुआ है simply यहां पर आता हूँ public folder के अंदर गाइस में बहुत दीजे लिए दूसरे तरीके से कर सकता था लेकिन I think यह सबसे इसे तरीका था simple मैंने copy कर ली अब अगर मैं आपको यहां पर लेके चलू सब देख सकते हूँ इंसाइड मैं public folder images नाम का एक folder बनके ready scss आप देख सकते हूँ mixing variable vendors include मतलब सब कुछ सास के ऊपर मैंने अल्रेडी वीडियो बनाया जरूर चेक आउट कीजे गाइस बहुत आसम है एंड complete booster 5 की उपर भी है responsive block जरू चेक आउट कीजेगा इस बहुत आसम वीडियो आपको मिलने वाले तो इतने मेरा काम हो चुक है मुझे बस किसी तरी किसी जो public folder उसका पाथ मुझे यहां पर देना है ठीक है तो कैसे होगा देखो गाइस एंड यह जो कमेंट आप देख रहों कैसे मेरे basically previous जितने अभी तक में आपको कोर्स में बता है वो सब्सक्राइब मैं डिलेट नहीं करना चाहता था उसको इसलिए कमेंट करके रखा हुआ है तो गाइस मुझे वह पाथ चाहिए क्या चाहिए मुझे इस पब्लिक फोलर का पाथ चीए ठीक है देखो कैसे होता है कभी भी आगर आप पाथ के साथ खेलते हो तो कभी रिलेटिव पाथ मत यूश करना दिया टू टाइप साब पाथ रिलेटिव एंड दन एप्सलूट रिलेटिव इस लाइक डॉट डॉट यह जो दक लिल्षिट करें देख रखाया है जो सौंइ के अदर मेरा एंडेक्स डॉट इस लोट गरमें तरह के बाद दूट ओम जो पैलिए नहां डितना जो रॉट हो पैलेटों लोट बहुत सब्सक्राइब जो सो फोल्डर के लोट है उसको मुझे रन करना है and आप देख सकतो एक error है and that error is basically because of यह वाला line क्योंकि path यह जो मैंने pass किया basically यह अभी कुछ है नहीं है अभी हटा दिया तो perfect दिखें गाइस यही path मैं आपको दिखाना चाहता था and that is eDrive के अंदर note जैस YouTube to folder के अंदर express by thapa folder के अंदर जो source folder है उसके अंदर अभी मैं हूँ and मुझे source नहीं चाहिए मुझे चाहिए public ताकि वो जो public उसको मैं यहां पर add कर सकूँ उस folder का नाम सिंपल ठीक है so कैसे होगा देखो guys it's super duper easy instead of यह जो directly यह है guys अब हमें एक और module के साथ खेलना है and that is guys अगर हम मिला है तो बहुत इंपोर्टेंट बन जाता है सारे चीजे राइट so require and मैं यहां पर चल देता हूं इस तरगी से लिख जाता हूं पात control यह से इस जो पात इसके अंदर गाई से अभी method है simple function कह सकते फिलाल अभी मैं यहां पर चलता हूं that is path.and then join यह हमने प्रीवेस वीडियो में देख लिया था लेकिन फिर इस वीडियो में मैं सब कुछ एकदम scratch से दिखाना चाहता था ठीक है तो path.join की मदद से यह जो मेरा है देखो module wrapper function जो भी है यह the name comma and मैं चाहूंगा कि किसी तरीके से मुझे public का यह जो folder इसको मैं access कर सकूँ get कर सकूँ अब भी आप देख सकते हो अगर मैं simply यह लिखता हूं तो मुझे express by thapa folder के अंदर जो source folder है वो मिल रहा है क्योंकि फिलाल मैं source के अंदर ही हूं लेकिन the moment अगर मैं यहाँ पे चलता हूं and dot dot enter hit करता है and this is it guys अब आप देख सकते हो कि मैं source folder के बाहर आ चुका हूं and उसका मतलब यह कि अब मेरा जो main folder है वो है मेरा express by thapa right so guys यही तो मुझे चाहिता है सिर्फ दो dot use करके अप में source folder के बाहर आ चुका हूं it means जो मेरा current root folder है वो है मेरा express by thapa and उसी directory के अंदर we have one folder जिसका नाम है public जिसका मुझे path चाहिए ताकि एक जो inbuilt middleware express.static अगर मैं वहाँ पर आड़ कर दूँ और मेरा website बनके ready इतना super duper easy था ठीक है so यहाँ पर मैं चलता हूं forward slash and मैं यहाँ पर आड़ कर देता हूं इस तरीके से public and control and save and boom का ऐसे देखिए यही मुझे चाहिए eDrive के अंदर node.js youtube के अंदर express भाई था पा and public जहाँ पहले था source अब मैं आज चुका हूं public folder के अंदर अब मैं क्या करता हूं देखो एक const variable क्रेट कर लेता हूं जिसका नाम होगा static patm अप नाम कुछ भी दे सकते हूं वेरियबल का नाम ठीक है यह जो पाट है इसको मैं करता हूं copy and यहां पर paste क्योंकि मैंने आपको यह दिखा दिया क्या output आने वाला है इसको आप मैं हटा देता हूं इसको भी हटा देता हू इसको भी मैं हटा देता हूं अब गाइस मुझे क्या करना खाली यह जो static path है इसको copy करना है and यहां पर मुझे इसको paste कर देना है अभी आप देख सकते हो गाइस अभी खाली hello from the express server है because of this line लेकिन अब मैं यहां पर चलता हूं path के बदले अप मैं static path add कर देता हूं simply controller save करता three two one and boom guys कि कितनी easily मैंने आपको बताए कि अब आप अपना खुद का website express पर कैसे सब कर सकते हो हमने खुद का server create किया and मैंने आपको यह भी बताए कि हमें कुछ छेडखानी करना ही नहीं है जो कुछ भी आपको website में करना public folder already हमने create कर दिया है यहां पर suppose यह जो मैंने लिखा है contact ही है अगर मैं था सा कम जूम करता हूं यहां पर यहां पर यहां पर लिस्ट के बाद मैं अगर एक और लिस्ट खोल दूँ एंड यहां पर मैं लिख देता हूं subscribe याल वीडियो को लाइक कर दीजे कुछ भी अब आप देखते हो एंड मैं refresh करता आप भूम गईस आप सब मेरा काम यहां पर हो रहा है मालब कितिना इजी था है आज इस वीडियो के लिटना ही एंड रिली धी अब आपका इंट्रेस बड़ रहा होगा कि विद्धी हेल्प आप एक्सप्रेस खुद का सर्वर क्रेट करना है एंड स्टैटिक वेबसाइट को सब करने के लिए सि इसना वीटिफल वेबसाइट हमने एक्सप्रेस के थिरू कितनी इजी सब करा लिए अब फाइनली आप कह से सटो कि मैंने वेबसाइट क्रेट किया है जिसमें मैंने बैक एंड नोट जस एंड एक्सप्रेश का यूज सकते हूं क्योंकि आप देखी सकते हो कि क्रेट करेंगे खुद का वेबसाइट होस्ट करेंगे बेसिकली सब करेंगे तो इस इस वीडियो के लिए अपको बहुत पसंद आ होगा मैंने पूरी कुछ इसकी फ्रॉम स्क्राइट से आपको बताओ कि कितनी इजी बना-बना स्टैटिक वेबसाइट को आप वितीन अप आपके वीडियो थोड़ा सा भी उसफुल थोड़ा सा भी पसंद है प्लीज गाइस इस वीडियो के लाइक जरू कर दीजेगा अपने सभी दोस्तों को सारे सोसल नेट्वरकिंग साइट्स आपके वाट्साप फेस्बूक ट्विटर सबसे जादे इंपोर्टेंट आपका वाट्साप ग्रूप जरूँ सेर कर दीजेगा और बताना चाहूंगा गाइस आपी कि लव एन सपोर्ट से हमने टूलैक सब्सक्राइबर कंप्लेट कर लिया है अब हमारे नेक्स टार्गेट है थ्री लैक सब्सक्राइबर सो गाइस अब भी तक अगर आपने मेरे चनल था पापा टेक्निकल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर लिजेगा राइट साइड में क्रेट कलर का बैल ऐकीन एक घंटी दिखाए देगा हिट कीजे क्लिक कीजे ताकि आप डेले से औसम वीडिस को मिस्स ना करें एंड कुछ भी डाउट हो तो बेफिक झाल